सो हरे कृष्णा एवरीवन, अब हम देख रहे हैं MALWA PLATEAU। MALWA PLATEAU में क्या है, तो ये, ये MALWA PLATEAU है, ठीक है। MALWA PLATEAU रफली form a triangle base on the Vindhya hill. अब MALWA PLATEAU की बात करें तो देखो मालवा को दिखा देता हूँ मैं, ये है बघेलखंड और ये है मालवा। अब देखो कैसे बन रहा है, ट्रायंगल समझ में आता है, ये विंध्या पर ट्रायंगल का बेस बना रहा है, बेस हाइट ये तो समझ में आता होगा। तो ये MALWA PLATEAU है और ये बेस बना रहा है किस पे, तो विंध्या पे। देखना एक एक इन्फॉर्मेशन करके। Bounded by the Aravalli range in the west. अब अरावली समझ में आता है, ये है MALWA PLATEAU, इसके पश्चिम में ईस्ट वेस्ट बनाना समझा दिया है। ये है आ, ना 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 ना, ना। ये है MALWA PLATEAU, मान लो यहाँ पे है MALWA PLATEAU। ईस्ट वेस्ट बनाना समझा दिया है। ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये साउथ है, नॉर्थ ईस्ट साउथ एंड ये वेस्ट है। और कह रहा है कि ये जो MALWA PLATEAU है रफली फॉर्म अ ट्रायंगुलर बेस, तो ये ट्रायंगल टाइप का इसका बेस है विंध्या पे, ठीक है। Bounded by the Aravalli range in the west, पश्चिम में क्या है, अरावली है, ये है अरावली। और मध्य भारत पठार टू द नॉर्थ, इसके नॉर्थ में क्या है, मध्य भारत पठार है। दिखाता हूँ नॉर्थ किधर पड़ेगा इसका, तो ये इसके नॉर्थ इधर पड़ेगा, तो यहाँ पे मध्य भारत पठार है, ठीक है, ओके। तो ये मध्य भारत पठार था, आपने बताया था। और अरावली रेंज पश्चिम में है, मध्य भारत पठार इसके नॉर्थ में है। और ये है बुंदेलखंड का रीजन, किस इसके ईस्ट में, पश्चिम में क्या है, बुंदेलखंड है। इसके, आ, पूरब में, पूरब में क्या है, बुंदेलखंड है। अब हम एक बार बुंदेलखंड को भी देख लेते हैं कि बुंदेलखंड कहाँ है। तो ये है बुंदेलखंड वाला रीजन, इसके ईस्ट में, ईस्ट में क्या है, तो बुंदेलखंड है ना। इसको इरेज कर दे, लो इरेज कर दिए। ये है बुंदेलखंड वाला रीजन, ईस्ट में है बुंदेलखंड, ये है बुंदेलखंड, ये है मालवा, इसके नॉर्थ में है सेंट्रल भारत का प्लेट्यू, ये है वेस्ट में अरावली है, दक्षिण में क्या है, विंध्या है, हो गया। अगर प्लेट्यू में बात करें दक्षिण में तो डेक्कन प्लेट्यू, पर प्लेट्यू की बात पूछेगा नहीं क्योंकि है ही नहीं, उसके बीच में एक, अ, फॉल्ट है और वो फॉल्ट बनने ही नहीं देता है कुछ भी चीज़ें, ठीक है। नाउ अब देखते हैं कि प्लेट्यू के पास कोई ड्रेनेज सिस्टम है क्या। हाँ, तो this plateau has two system of drainage, दो ड्रेनेज का सिस्टम है। एक तो one toward the Arabian sea, एक तो कहाँ जाती है, यहाँ से पानी ड्रे-, ड्रेन होकर के अरब सागर में, मतलब कौन सा है जी, तो ये नर्मदा है जी, तापी है जी, माही है जी। अच्छा, तो ये तीन नदियाँ अरब सागर में जाती हैं। हाँ, ये तीन नदियाँ कहाँ जाती हैं, अरब सागर में जाती हैं जी, नर्मदा, तापी, माही। अच्छा, और और क्या? अरे बोलिए सर और कुछ तो होगा। हाँ तो और भी नदियाँ हैं देख लो, कुछ बे ऑफ बंगाल में जाती हैं, जैसे चंबल कहाँ जाती है? यमुना में जाती है। यमुना कहाँ जाती है? गंगा में। गंगा कहाँ? बे ऑफ बंगाल में। एक का नाम है बेतवा। बेतवा कहाँ जाती है? यमुना में जाती है। यमुना कहाँ? गंगा में। गंगा कहाँ? bihar में, झारखंड में, पश्चिम बंगाल में, बे ऑफ बंगाल, बे ऑफ बंगाल में, ठीक है। अरे आप तो राज्य भी याद करवा दिए। यमुना कहाँ से कहाँ तक जाती है? तो उत्तर प्रदेश में ही सिर्फ रहती है, इलाहाबाद जा करके, जिसको प्रयागराज बोलते हैं, इलाहाबाद बोल मत देना, योगी जी बड़ी मार मारेंगे। तो प्रयागराज से यमुना गंगा जुड़ जाती है, गंगा आगे जाती है। अब गंगा आगे जा करके पटना होकर के झारखंड में जाएगी, राजमहल हिल को पार करेगी, वे, वेस्ट बंगाल में जाएगी, बे ऑफ बंगाल में जाएगी। मतलब झारखंड में भी गंगा जाती है, हाँ जी, ओके। और पश्चिम बंगाल में? हाँ तो वहाँ भी जाती है जी, ओके। तो गंगा हम कब पढ़ेंगे? जब हमारे पास दो घंटा time होगा तो हम आराम से गंगा पढ़ेंगे। दो घंटा गंगा में कितनी नदियाँ होंगी? ज़्यादा नहीं है, सत्तर अस्सी है। अस्सी नदियाँ पढ़ेंगे गंगा में मात्र, हाँ अस्सी नदियाँ पढ़ेंगे और कुछ लोकेशन भी पढ़ेंगे, कौन कौन से लोकेशन से जाती हैं, इलाहाबाद जाती है कि नहीं जाती है, क्या उसमें गोमती आकर के मिलती हैं, क्या रामगंगा मिलता है। अरे सर रामगंगा तो हम पहली बार सुन रहे हैं, ऐसा भी कोई नदी है क्या? हाँ और भी है, टोन्स भी है, यमुना में आकर के मिलती है टोन्स। अरे टोन्स भी है, Bengal, Chambal, Betwa, Yamuna. In the north it is drained by the Chambal. अब कह रहे हैं कि उत्तर में इस प्लेट्यू जो है MALWA PLATEAU के उत्तर में चंबल बहती है, and the many of its right bank tributaries, और जो चंबल की राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है वो, अब राइट बैंक ट्रिब्यूटरी इधर से आकर के जुड़ी, कोई नदी ऐसे जा रही है तो ये लेफ्ट हुआ ना, मैं ऐसे जा रहा हूँ ऐसे, तो ये मेरा बायां हुआ, ये मेरा दायां हुआ, है ना। अब तुम्हें उल्टा लग सकता है, वो बात अलग है कि अरे नहीं ये तो हमें ऐसा लग दिया, पर तुम मेरे साइड खड़ा होकर के देखो कि तुम्हारा बायां और दायां कौन है, ठीक है। तो एक ट्रिब्यूटरी का नाम है काली, एक का नाम है सिंध, एक का नाम है पार्वती। काली, सिंध और Parvati. It also include the upper courses of Sindh. ये नदियाँ उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है क्या? अरे बहुत इंपॉर्टेंट है, रट के रख, रखना, बुद्धि में रहना चाहिए। रटना तो बहुत मुश्किल होता है। हाँ, कुछ नहीं, VIDEO को दस बार देखना बस, तो तीन मिनट का VIDEO कितनी बार देख? दस बार। कितने मिनट का? पाँच मिनट का हो गया, okay. It is composed of extensive lava flow. अब ये लावा से बना हुआ है, और वो लावा भी कैसा? बसाल्टिक लावा, तो ब्लैक सॉइल बनेगा। अरे हाँ, हमने सुना था कि डेक्कन प्लेट्यू भी बसाल्टिक लावा से, हाँ तो ये भी है। चलो, the general slope is toward the north. अब इसका स्लोप की बात करें तो किधर है? तो उत्तर की ओर है। सिंपल सी बात है कि नदिया को मैं इधर नॉर्थ में ही बहा के ले जा रहा हूँ, है ना, इधर से इधर दक्षिण में नहीं ले जा रहा हूँ कि इसका स्लोप जो है दक्षिण में है। अब नदियाँ स्लोप को फॉलो करेंगी ना कि ऐसे नहीं जी, इधर पहाड़ है तो मैं इधर से ही चढ़ जाऊँगा नदी में। अरे नदी पानी डालते हो तो नीचे की ओर जाती है ना, कि ऐसे चढ़ जाती है कहीं भी दीवार पे।
नहीं नहीं मजाक मत बनाया कीजिए हमारा, नहीं मतलब मैं बोल रहा हूँ बस ऐसे ही, मजाक बना नहीं रहा। General slope is toward the north, उत्तर की ओर है स्लोप, ठीक है। तो नदियाँ अब जैसे ये चंबल जा रही है तो ये ये दक्षिण हुआ ना और ये उत्तर हुआ, सिंपल सी बात है। अब मैं नर्मदा को ऐसे तो नहीं बना दिया कि नर्मदा ऐसे जा रही है, नर्मदा यहाँ से निकलेगी भारत के बीच से तो यहाँ से ऐसे ही जाएगी अरबियन सी में। अरे हाँ ये भी ठीक है, अन्यथा पता चले नर्मदा को ऐसे घुमा करके इधर बे ऑफ बंगाल में गिरा दो, अगले दिन नर्मदा उठेगी कंफ्यूज हो जाएगी, जाना कहाँ है आगे बताओ तो। This is a rolling plateau. अब सिंपल सी बात है, ये बुंदेलखंड रहे या CENTRAL PLATEAU रहे या मालवा का प्लेट्यू रहे, ये सब सब रोलिंग प्लेट्यू ही है। इसके, इसमें भी नदी डाइसेक्ट किया है, जब जैसे चंबल रिवर यहाँ पे जा रही है तो चंबल का रवाइन बनेगा। अब रवाइन कैसा बनता है, रवाइन का फोटो दिखा दूँगा ना, सीधे बेहोशी आ जाएगा। ऐसे ऐसे प्लेन है, इसमें ये कहीं इतना गड्ढा है, ये नदी का गड्ढा है, ज़्यादा वो नहीं, नदी है, इधर से इरोजन होकर के बना हुआ, कट कट के ये सब मिट्टी ले जा करके चंबल। अगर मतलब डेप्थ के बारे में बात करें ना तो पानी कितना ले जाता है चंबल, दो लीटर। मतलब अगर गंगा से कंपेयर करें या सोन से कंपेयर करें तो जितना सोन पानी ले जाता है ना एक साल में, ये अगले दी-, बीस साल में ले जाएगा, है ना। लेकिन, अ, गहराई की बात करें तो सोन लगेगा कि एकदम प्लेन ही है, थोड़ा सा पाँच दस फीट गहरा होगा सोन, है ना। इसकी गहराई देखोगे ना भाई साहब, ये ऐसे गहरा है, ऐसे पानी थोड़े से में ले जाना, ऐसे इतना पानी ले जाना है, पर गहराई है इतना, जबकि सोन इतना ही है, पतला है भाई, अरे चल ही लो, सोन इतना ही है, इतना ही गहरा है, है ना। लेकिन पानी इससे इतना इतना काट दो तो बीस गुना ज़्यादा पानी, ठीक है। तो इसको अब उतार लिया जाए और मैं इस पेज को इरेज कर देता हूँ, और ये आपके लिए सामने है, साफ़ है, तो इसको नोट डाउन कर लेना है। सर बड़ी लिखने के लिए बोलते हैं, कोई बात नहीं है, मैं, मैं कहाँ सबको बोलता हूँ, दो तीन जो नहीं समझ पाते उनको लिखने के लिए बोलता हूँ, समझने, समझने वाले को थोड़ी लिखना है, ये तो ऐसे भी समझदारी का खेल है। क्या तापी कहाँ, तापी क्या मतलब हिमालय से बह के आएगी क्या? नहीं। माही बह के आएगी क्या हिमालय से? नहीं ना, नहीं आएगी ना, नहीं। नर-, नर्मदा नदी बोले हिमालय के गंगोत्री ग्लेशियर से निकल के आती है, अरे नहीं, सुसाइडल अटेम्प्ट। हाँ तो लोग ब-, लगाते हैं, मतलब तुक्का लगाओ, कैसे, ऐसे ऐसे तुक्का कैसे लगाते हैं, सिक्का उछालो, हेड आया तो नर्मदा नदी जो है हिमालय से बहती है, टेल आया तो हिम, जो नर्मदा नदी है वो नदी ना है, वो ओशियन का नाम है। अरे भाई साहब लिखा हुआ नर्मदा रिवर, फिर भी नहीं, ओशियन का नाम है। तो कुछ ऐसे हेड टेल करने वाले होते हैं। बाकी जिसको याद है कि हाँ ठीक है, अब नर्मदा नदी तो हिमालय से बहेगी नहीं, तो ऐसे ही पूछता है, उतना समय देता है। अब ब्लैक सॉइल है, नहीं बोले जो ब्लॉक माउंटेन है ना वहाँ पे तुमको अलूवियल सॉइल मिलेगा। हाँ तो अलूवियल रहता तो वो फोल्ड माउंटेन नहीं रहता, ब्लॉक का है। अरे हाँ ये भी ठीक है बोले।
नाउ अगला आएगा बघेलखंड, अब हम इसको देखेंगे अगले VIDEO में। सो अभी के लिए हरे कृष्णा, जोर से बोलिए हरे कृष्णा, हरे कृष्णा हरे कृष्णा। बंद।